तो जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि कई सारे लोग मन में ना एक डाउट होता है कि यार मेरे चैनल के साथ में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गलत तो नहीं है, कोई ऐसी setting है जो कि लोगों को पता है मुझे पता नहीं है इसलिए मेरा चैनल ग्रो नहीं कर रहा है, या फिर कहीं कोई ऐसी setting है जो कि मैंने कर रखी है या फिर कोई गलत कर रखी है जिसकी वजह से कहीं कुछ प्रॉब्लम आ रही है। वेल, ऐसा तो कुछ होता नहीं है, लेकिन कुछ सेटिंग्स ऐसी है जो कि लगभग हर YouTube क्रिएटर को करनी चाहिए। ठीक है, तो अगर आप बिगनर लेवल पर हो तो, तो आपको ये वीडियो पूरा देखना चाहिए, लेकिन अगर आप एडवांस लेवल पर हो तो भी आपको ये वीडियो पूरा देखना चाहिए। क्यों पता है? क्योंकि कुछ सेटिंग्स ऐसी है जो कि मुझे खुद अभी पता चली है, सीरियसली थ्री मिलियन पर पहुंचने के बाद में। तो अगर आप एडवांस लेवल पर भी हैं तो भी आपको ये वीडियो देखना चाहिए। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, so without wasting time let's get started. तो सबसे पहले हम चलते हैं हमारे कंप्यूटर की स्क्रीन पर। तो आपको अपना YouTube स्टूडियो क्रोम ब्राउजर में डेस्कटॉप मोड में ओपन कर लेना है। उसके बाद में आपको ये जो ऑप्शन दिखते हैं यहाँ पर, इनमें से कस्टमाइजेशन पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। कस्टमाइजेशन पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने यहाँ पर तीन ऑप्शन होंगे, layout, branding and basic information. सबसे पहले हम बात करेंगे लेआउट की। तो लेआउट पर जाने के बाद में आपके सामने यहाँ पर दिखेगा वीडियो स्पॉटलाइट। इसमें भी आपको दो ऑप्शन दिखेंगे, channel trailer for people who haven't subscribed, यानी कि वो लोग जिन्होंने आपका चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है उनके लिए चैनल का ट्रेलर। बेसिकली ट्रेलर हर कोई अपलोड नहीं करते हैं। मैं अगर मेरी बात करूं तो दोनों चैनल पर मैंने कोई ट्रेलर अपलोड नहीं कर रखा है। ट्रेलर क्या होता है अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बताता हूं। टेक्निकल गुरुजी हमने सर्च किया
दोस्तों
और ये जो फर्स्ट वीडियो यहाँ पर आ रहा है इसे हम कहते हैं ट्रेलर। टेक्निकल गुरुजी ने ऐड कर रखा है, मैक्सिमम नहीं करते हैं लेकिन कुछ करते हैं। अगर आपको करना है तो आप यहाँ पर ऐड पर क्लिक करेंगे और आपके चैनल पर जो भी एक वीडियो है आपको पहले वीडियो अपलोड करनी पड़ेगी, उसके बाद में आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं और वो आपके चैनल का ट्रेलर बन जाएगा। तो आप भी यहाँ से चैनल ट्रेलर ऐड कर सकते हैं, लेकिन याद रखना कि ये सिर्फ उन्हीं लोगों को शो होगा जिन्होंने आपका चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है। सेकंड ऑप्शन यहाँ पर आता है feature video for returning subscribers. मैं आपको एग्जाम्पल देकर बताता हूँ। एग्जाम्पल के लिए यहाँ से हम ऐड करेंगे, यहाँ से ये वाला वीडियो मैं सेलेक्ट करता हूँ, ये चैनल में हम जाते हैं तो सबसे ऊपर ये वाला वीडियो यहाँ पर शो होगा आपके सब्सक्राइबर्स को जिन्होंने इस वीडियो को नहीं देखा, लेकिन जिन लोगों ने इस वीडियो को देख लिया उन्हें ये वीडियो शो नहीं होगा। यानी कि अगर आपका कोई सब्सक्राइबर से अगर आपके चैनल पर विजिट करता है तो उसे ये वीडियो शो होगा, अगर उसने ये वीडियो नहीं देखा है तो सबसे ऊपर ये वीडियो वहाँ उसे शो होगा। ठीक है, तो ये होता है इसका मतलब। यहाँ से मैं इसे रिमूव कर देता हूँ, मुझे नहीं दिखाना है। यहाँ पर ऑप्शन आते हैं फीचर सेक्शन। ये क्या सेक्शन होता है? सबसे पहले यहाँ पर मैंने ऐड कर रखा है फीचर चैनल, यानी कि Deepak daiya चैनल पर मैंने सबसे पहले ऐड कर रखा है Deepak daiya 2.0 channel. अगर यानी कि अगर कोई भी Deepak daiya चैनल विजिट करता है तो सबसे पहले ऊपर ही ऊपर उसे Deepak Daiya 2.0 channel show होता है। ये देखिए, अगर कोई भी चैनल विजिट करता है तो सबसे पहले उसे यहाँ पर मेरा ये सेकंड चैनल शो होता है। उसके बाद में यहाँ पर मैंने एक सेक्शन ऐड कर रखा है अपलोड का, यानी कि अगर कोई भी चैनल विजिट करेगा तो सबसे पहले उससे शो होगा मेरा ये सेकंड चैनल, उसके बाद में उसे शो होगा यहाँ पर ये अपलोड्स, मेरे जो रिसेंट वीडियो अपलोड है ये वाले। उसके बाद में उसे शो होगी यहाँ पर पॉपुलर वीडियो की प्लेलिस्ट, और उसके बाद में ये एक और प्लेलिस्ट जो कि मैंने यहाँ पर ऐड कर रखी है बेस्ट ऑफ Deepak daiya, यानी कि मेरे पर्सनल फेवरेट वीडियोस जो कि मुझे बहुत अच्छे लगते हैं खुद के वीडियोस, पर्सनली जो मैंने वीडियो बनाए हैं, कुछ वीडियो ऐसे हैं जो कि मुझे खुद को बहुत अच्छे लगते हैं, तो वो वीडियो यहाँ पर मैंने ऐड कर रखे हैं। तो ये तीनों प्लेलिस्ट शो होगी अगर कोई भी चैनल विजिट करता है तो। ठीक है, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप सबसे ऊपर क्या दिखाना चाहते हो। एग्जाम्पल के लिए आप सबसे ऊपर अपलोड दिखाना चाहते हो तो ये अपलोड को हम ऊपर कर देते हैं, उसके बाद में चैनल शो होगा। पॉपुलर अपलोड का अगर आप सबसे ऊपर दिखाना चाहते हो तो पॉपुलर अपलोड का आप सबसे ऊपर दिखा सकते हो, लेकिन मुझे तो सबसे पहले अपने सेकंड चैनल को दिखाना है, उसके बाद में अपलोड्स को, देन पॉपुलर अपलोड्स, और उसके बाद में आता है यहाँ पर बेस्ट ऑफ Deepak daiya. आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी प्लेलिस्ट यहाँ पर ऐड कर सकते हो। आप ऐड सेक्शन पर जाएंगे, आप अगर आप सिंगल प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए ये सारी प्लेलिस्ट यहाँ पर आ चुकी है। आप कोई सी भी प्लेलिस्ट यहाँ पर ऐड कर सकते हो और अगर कोई भी आपका चैनल विजिट करेगा तो वो प्लेलिस्ट उसे वहाँ पर शो होगी। तो ये हमने बात की लेआउट की। I hope कि आपको सब कुछ समझ में आ चुका होगा। अब हम बात करते हैं ब्रांडिंग की। तो यहाँ पर picture, banner image and video watermark क्या है ये सब। तो यहाँ पर आप अपने चैनल का लोगो चेंज कर सकते हैं, या फिर अगर आपने अभी तक अपलोड ही नहीं किया तो यहाँ से आप अपलोड भी कर सकते हैं। बैनर इमेज, यहाँ से आप अपने चैनल का बैनर ऐड कर सकते हैं या फिर चेंज कर सकते हैं। मैं अपने चैनल का बैनर बता दूँ, ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है ना ये बैनर। पर्सनली मुझे तो ये चैनल का बैनर बहुत ही प्यारा लगता है। देवाशीष मेरे एक फ्रेंड है, उन्होंने बनाया था, बहुत बहुत ही कमाल का बनाया, ठीक है। थर्ड ऑप्शन यहाँ पर आता है वीडियो वाटरमार्क, यानी कि आपके हर वीडियो में एक लास्ट कोने में एक वाटरमार्क लगेगा। आप अपने चैनल का लोगो भी लगा सकते हैं, सब्सक्राइब का आइकन भी लगा सकते हैं, तो आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैं यहाँ पर पर्सनली कोई वाटरमार्क यूज़ नहीं करता हूँ, क्योंकि अगर किसी को कोई वीडियो क्लिप्स वगैरह कोई छोटा सा पार्ट चाहिए तो वो इजीली ले सके, वहाँ पर कोई वाटरमार्क नहीं आए, इसलिए मैं पर्सनली यूज़ नहीं करता हूँ। लेकिन हाँ, आप कर सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो ये हमने बात की ब्रांडिंग की, I hope आपको ये भी समझ में आ चुका होगा। अब हम बात करते हैं बेसिक इन्फॉर्मेशन की। इस पर हम क्लिक करेंगे तो सबसे पहले ये डिस्क्रिप्शन आ चुकी है। ये डिस्क्रिप्शन क्या होती है, अगर कोई भी आपका चैनल विजिट करेगा तो अबाउट सेक्शन में जो सबसे ऊपर ये दिखता है लिखा हुआ, यही है डिस्क्रिप्शन। यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं, यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं। ये मैंने अपना लिख रखा है, पढ़ लो आप, आप अपना ऐड कर सकते हो। उसके बाद में आता है यहाँ पर चैनल यूआरएल, ये आपके चैनल की लिंक है। उसके नीचे आता है कस्टम यूआरएल। यहाँ पर आप देखिए ये लिंक भी मेरे चैनल की है और ये लिंक भी मेरे चैनल की है, लेकिन इन दोनों लिंक में आप फर्क देखिए। सेकंड लिंक आप देखिए लास्ट में Deepak daiya लिखा हुआ है और फालतू की ये जो you see आई जी ये नहीं लिखे हुए हैं। तो अगर आपने अभी तक अपना कस्टम यूआरएल सेट नहीं कर रखा है तो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन आएगा अगर आपने सेट नहीं किया अभी तक तो। लेकिन आपको एक बात याद रखनी है कि आपका चैनल ना थोड़ा पुराना होना चाहिए और आपके चैनल पर सौ सब्सक्राइबर्स होने चाहिए, तभी आपके सामने ये आएगा, ठीक है। तो आप अच्छे से अपना अपनी लिंक अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं। तो यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन आते हैं लिंक्स के। तो मैंने यहाँ पर कौन कौन सी लिंक ऐड कर रखी है, सेकंड चैनल की, INSTAGRAM की एंड ट्विटर की। और मैं आपको बताता हूँ कि ये लिंक शो कहाँ पर होगी। तो अबाउट सेक्शन में नीचे ही नीचे ये देखिए, ये लिंक शो नहीं हो रही है, लेकिन हाँ लिंक्स के जो टाइटल्स मैंने यहाँ डाल रखे हैं और second channel, Instagram and Twitter, ये यहाँ पर शो होंगे। अगर कोई भी उन पर क्लिक करेगा तो डायरेक्टली आपके ट्विटर अकाउंट पर, आपके INSTAGRAM अकाउंट पर, आपके अदर जो चैनल है उन पर पहुंच जाएंगे। ये लिंक शो नहीं होगी डायरेक्टली वहाँ पर, सिर्फ एक मिनट, अबाउट सेक्शन में directly Instagram, Twitter and our second channel show होगा और वहाँ पर अगर कोई क्लिक करेगा तो डायरेक्टली वो आपके अदर सोशल मीडिया अकाउंट्स पर चला जाएगा। तो आप यहाँ से लिंक ऐड कर सकते हो। इसके बाद में यहाँ पर ऑप्शन आता है लिंक्स ऑन बैनर, यानी कि आपके चैनल का जो बैनर है ये यहाँ पर आपको कितनी लिंक्स दिखानी है। यहाँ पर मैंने तीन ऐड कर रखी है, तो ये देखो तीनों लिंक यहाँ पर, ये Instagram, Twitter and second channel. अगर आप नॉन पर क्लिक करोगे तो वहाँ पर शो नहीं होगी। फर्स्ट लिंक यानी कि सिर्फ एक लिंक वहाँ पर शो होगी।
फर्स्ट टू लिंक्स, यानी कि स्टार्टिंग की जो दो लिंक्स है वो वहाँ पर शो होगी। तो मैंने तो फर्स्ट फाइव लिंक्स कर रखी है, वैसे एडी मैंने थ्री कर रखी है, लेकिन हाँ जो लिंक्स है वो वहाँ पर भी शो होगी। फ़ोन में शो नहीं होगी, डेस्कटॉप में शो होगी, इतना कोई फ़र्क नहीं पड़ता इससे। हम आगे बढ़ते हैं। कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, ये मेरी ईमेल है, ये यहाँ पर मैंने ईमेल ऐड कर रखी है, यानी कि अगर कोई भी आपसे कॉन्टैक्ट करना चाहता है स्पॉन्सरशिप के लिए या फिर किसी कोई हेल्प के लिए, तो ये ईमेल यहाँ पर आपको डाल के रखनी चाहिए अपनी। लेकिन हाँ, एक बात ध्यान में रखना कि आपको वो ईमेल डालनी है जो कि आपके चैनल की नहीं है। इस ईमेल आईडी से मेरा चैनल नहीं बना हुआ है, ये एक अलग ईमेल आईडी है, ठीक है। तो ये कहाँ पर शो होती है मैं आपको बताता हूँ। अबाउट सेक्शन में ये देखिए, for business inquiry view email address, ये देखिए यहाँ पर ये शो हो रहा है। वैसे तो मैंने डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर भी ये ऐड कर रखा है कॉन्टैक्ट अस पर, लेकिन यहाँ पर भी ऐड कर रखी है, तो यहाँ पर भी आप ऐड करके रखना ताकि अगर कोई भी आपसे कांटेक्ट करना चाहे तो वो इजीली कर पाए, वरना ऐसा ना हो कि सामने वाला आपसे कांटेक्ट करना चाहता है, आपसे कांटेक्ट ही ना कर पाए और आप सोचो कि यार स्पॉन्सरशिप नहीं मिल रही, ये नहीं हो रहा, तो करके रखना है, ठीक है। तो I hope कि आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन में काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। डिस्क्रिप्शन आपको अच्छे से लिखनी है ताकि कोई भी अगर आपका चैनल विजिट करे, अबाउट सेक्शन में जाए तो पढ़कर उसे लगना चाहिए नहीं वाकई में प्रोफेशनल वे में लिखा है, चैनल किस बारे में है वो आपसे पता चलना चाहिए। उसके बाद में कस्टम यूआरएल आपको खुद का बनाना चाहिए, लिंक अगर कोई शेयर करे तो अच्छी दिखनी चाहिए। लिंक आप यहाँ से ऐड कर सकते हो। ये ईमेल एड्रेस आपको यहाँ पर देना है। तो layout, branding and basic information, I hope कि आपकी ये सब क्लियर हो गया होगा, आपको सब कुछ समझ में आ चुका होगा। इसके बाद आप यहाँ पब्लिश पर क्लिक करके पब्लिश कर सकते हो जो भी चेंजेस आपने किए हैं, ठीक है। इसके बाद में हमें जाना है यहाँ पर settings में, और यहाँ से भी कई सारी settings आपको करनी है। तो settings में जाने के बाद में आपके सामने यहाँ पर छह ऑप्शन खुलेंगे, general, channel, upload default, permission, community, agreements. General में हमारे सामने सिर्फ एक ही ऑप्शन है करेंसी का, और ये आप, आपके लिए तभी काम का है जब आपका मोनेटाइजेशन ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारे सामने कई सारी करेंसी खुलती है, तो दो ही करेंसी आप सेलेक्ट कर सकते हो, एक इंडियन रुपीज़ या फिर यूएस डॉलर। तो यूएस डॉलर यहाँ पर मैंने सेलेक्ट कर रखी है, क्यों? क्योंकि स्टार्टिंग से ही मुझे हैबिट है यूएस डॉलर में अर्निंग देखने की, वहीं वो उसी टाइप में कैलकुलेट करने की, तो मैं यूएस डॉलर में कंफर्टेबल हूँ। आप इंडियन रुपीज़ भी कर सकते हो, यूएस डॉलर भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो यहाँ पर मैंने यूएस डॉलर कर रखी है। चैनल सेक्शन में अगर हम जाएंगे तो यहाँ पर आती है basic information, advance setting and feature eligibility. यहाँ पर आता है कंट्री ऑफ रेजिडेंट, यानी कि किस कंट्री से आप बिलोंग करते हो, किस कंट्री में रहकर आप वीडियो बना रहे हो। मैक्सिमम इंडिया से है, कुछ पाकिस्तान से है, कुछ नेपाल से है, है ना, और कुछ शायद यूएसए से भी है ऑडियंस, मुझे कमेंट्स वगैरह आए थे। तो आप यहाँ पर यहाँ से अपनी कंट्री सेलेक्ट कर सकते हो। ये है keywords, Deepak Daiya, Deepak Daiya, Deepak Daiya motivation, Deepak Dahiya, Deepak Dahiya motivation inspiration. ये मैंने चैनल के कीवर्ड यहाँ पर अपलोड कर रखे हैं ताकि कोई सर्च करे तो आ जाए। वैसे तो अगर आप यहाँ पर एक भी कीवर्ड ऐड नहीं करोगे और अगर आपका चैनल थोड़ा अच्छे खासे व्यूज़ आते हैं तो भी सर्च में आ जाएगा वैसे तो, लेकिन हाँ स्टार्टिंग में चैनल को सर्च में लाने में इससे काफ़ी कुछ हेल्प मिलती है, ठीक है। तो ये मैंने अपने चैनल के कीवर्ड्स यहाँ पर ऐड कर रखे हैं, आप भी अपने चैनल के कीवर्ड यहाँ से ऐड कर सकते हो। अगर आपको चैनल के कीवर्ड ऐड करने हैं तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर मैं लिखता हूँ youtube टिप्स और कोमा, तो ये यहाँ पर youtube टिप्स भी ऐड हो गया है। वैसे इस चैनल में नहीं करना चाहिए, ठीक है, तो यहाँ से आप अपने चैनल की कीवर्ड ऐड कर सकते हो, जो भी आपका चैनल का नाम है, जो भी आपका नाम है, कोई भी सर्च करे तो वहाँ पर सर्च में आने के चांस कई गुना तक बढ़ जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर दो ऑप्शन थे इजीली। अब हम आते हैं एडवांस setting में, यहाँ पर आपको थोड़ा ध्यान रखना है। सबसे पहले यहाँ पर आती है do you want to set your channel as made for kids? नहीं। <laughs> यानी कि क्या आप अपने चैनल को किड्स की कैटेगरी में रखना चाहते हैं? बिल्कुल भी नहीं। आप में से मैक्सिमम के किड्स के वीडियो तो शायद ही कोई बनाता होगा, लेकिन हाँ बनाते हैं कोई तो येस पर अगर आप क्लिक कर सकते हो। यानी कि जो छोटे बच्चे होते हैं ना तीन चार साल के, वो जिस टाइप की वीडियोस देखते हैं, अगर आप उस टाइप की वीडियो बनाते हो तो आप येस पर क्लिक करें, otherwise no, set this channel as not made for kids. यानी कि मेरे जो वीडियोस है वो किड्स के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है। मेरे जो वीडियोस है वो हैं स्टूडेंट के लिए जो कि बारह साल से ऊपर के हैं, जो कि समझ सकते हैं इस टाइप की वीडियोस को, तो मतलब किड्स के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, तो मैंने नो पर यहाँ क्लिक कर रखा है, आप भी नो पर क्लिक कर दें अगर आपका कंटेंट किड्स के लिए नहीं है तो। नेक्स्ट यहाँ पर ऑप्शन आता है don't show potential inappropriate words, यानी कि जो गलत वर्ड्स अगर आप अपने वीडियो में बोलते हो तो वहाँ पर कैप्शन में शो वो नहीं होंगे। ऑटोमेटिक जो कैप्शन होती है वहाँ पर वो अगर गलत वर्ड जो होंगे आपके वीडियोस में वो वहाँ पर शो नहीं होंगे। एक और ऑप्शन आता है सब्सक्राइबर्स काउंट, यानी कि आप अपने सब्सक्राइबर्स को शो करना चाहते हो या फिर नहीं करना चाहते हो। कई लोग पूछते हैं मुझसे कि स्टार्टिंग में क्या सब्सक्राइबर्स हाइड करने चाहिए। वेल, मैं कहता हूँ कि इससे बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ता। मैंने दो सौ तक हाइड किए थे, कुछ फर्क नहीं पड़ा। दो सौ के बाद मैंने कुछ हाइड नहीं किए, कोई फर्क नहीं पड़ा। देखो व्यूअर्स जो होते हैं ना उनको सब्सक्राइबर से फर्क नहीं पड़ता, वो ये नहीं देखते कि सब्सक्राइबर्स कितने हैं। अगर कंटेंट उन्हें अच्छा लगा, वो चाहते हैं कि आने वाले वीडियोस आपके वो मिस ना करें तो वो सब्सक्राइब करेंगे। वो ये नहीं देखेंगे कि इधर दो सौ सब्सक्राइबर से डेढ़ सौ सब्सक्राइबर से, उन्हें तो सिर्फ और सिर्फ आपके वीडियो से मतलब है। तो इससे बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ता, इसकी बिल्कुल भी आप टेंशन ना लें। तो देखो display the number of subscribers to my channel, यानी कि जितने भी सब्सक्राइबर्स मेरे हैं वहाँ पर वो शो होने चाहिए, तो इंश्योर आपने यहाँ पर टिक लगा रखा है। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर एक और ऑप्शन आता है एडवर्टीजमेंट का। ये ऑप्शन आपके चैनल पर तभी शो होगा जब आपका मोनेटाइजेशन ऑन हो जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है डिसेबल इंटरेस्ट बेस्ड एड्स, यानी कि ऑडियंस का जिस चीज़ में इंटरेस्ट है उनके इंटरेस्ट के बेस पर जो एड्स हैं वो शो होने चाहिए या फिर नहीं होने चाहिए, तो ऑब्वियसली होने चाहिए। अगर आप यहाँ पर क्लिक कर दोगे तो उस टाइप के एड्स शो नहीं होंगे और आपका रेवेन्यू है जो वो थोड़ा कम हो सकता है, उसमें आपको थोड़ा लॉस देखने को मिल सकता है, तो यहाँ पर आप टिक ना लगाएं। ठीक है, चैनल विजिबिलिटी, यानी कि आपको अपना चैनल youtube पर शो करना है या नहीं करना है। ऑब्वियसली करना है, तभी तो youtube पर आए हैं तो आप, लेकिन अगर आपको हाइड करना है तो हाइड चैनल आप यहाँ से कर सकते हो, कर मत देना। नीचे ऑप्शन आते हैं मैनेज your YouTube account, उसके बाद में यहाँ पर आता है रिमूव youtube कंटेंट। यहाँ पर तो मैं कुछ बताऊँ ही नहीं तो ही ठीक है, क्योंकि यहाँ कुछ करना नहीं, बिल्कुल भी क्लिक मत करना वरना youtube से सारा कुछ हट जाएगा। अब हम चलते हैं फीचर एलिजिबिलिटीज़ में। ठीक है, तो यहाँ पर तो ये आपको सारे ऑप्शन यहाँ पर इनेबल कर लेने हैं, सारे ऑप्शन। ये सबसे मेन है, ये अगर आपने इनेबल नहीं किया मतलब आपने कुछ भी नहीं किया अभी तक। ये I think आपके चैनल पर ऑलरेडी इनेबल होगा। ये अगर इनेबल नहीं है तो आप वीडियो अपलोड नहीं कर सकते, प्लेलिस्ट क्रिएट नहीं कर सकते और अपनी प्लेलिस्ट में वीडियो एड नहीं कर सकते। ये वैसे तो इनेबल होगा I think सबके इसमें। इसके बाद में यहाँ पर ऑप्शन आता है इंटरमीडिएट फीचर। अगर ये इनेबल नहीं है तो आप अपने चैनल पर पंद्रह मिनट से ज़्यादा की वीडियो एड नहीं कर सकते, आप अपने वीडियोस पर थंबनेल नहीं लगा सकते, लाइव स्ट्रीम आप नहीं कर सकते, कंटेंट आईडी क्लेम के लिए आप अपील नहीं कर सकते। ये क्या होता है इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, लेकिन आप ये सब नहीं कर सकते अगर आपने ये फीचर इनेबल नहीं किया है तो। यानी कि सबसे पहले ये फीचर इनेबल करना चाहिए। किसी वीडियो को बनाने से पहले आप youtube पर आए हो, सबसे पहले इसे इनेबल करो, उसके बाद में ही वीडियो बनाना स्टार्ट करो। अगर आप यही नहीं करोगे तो थंबनेल ही आप ऐड नहीं कर पाओगे अगर इसे आपने इनेबल नहीं किया तो। क्या करना है हमें, वेरीफाई फ़ोन नंबर, आपको अपना फ़ोन नंबर वेरीफाई करना है। मैंने ऑलरेडी कर रखा है, अगर, अगर आपने नहीं किया तो यहाँ पर आपको ऑप्शन आएगा अपने फ़ोन नंबर ऐड करने का, आप फ़ोन नंबर ऐड कीजिए, ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आप यहाँ पर डाल लीजिए और ये ऑप्शन भी इनेबल हो जाएगा। सबसे पहली चीज़ youtube पे आने के बाद में आपको यही करनी चाहिए, अगर आपने अभी तक नहीं किया मतलब अच्छा छोड़ो अब। इसके बाद में यहाँ पर ऑप्शन आता है एडवांस फीचर का, इसे भी आपको इनेबल कर लेना है। इसका क्या मतलब है, create more live stream daily, यानी कि डेली आप जितनी चाहें उतनी लाइव स्ट्रीम कर सकते हैं, जितनी चाहें उतने वीडियो अपलोड कर सकते हैं, जितने चाहें उतने शॉर्ट वीडियो अपलोड कर सकते हैं। एम्बेड लाइव स्ट्रीम, मुझे नहीं पता इसका क्या मतलब है, जो भी हो, लेकिन हाँ अगर आप इसे इनेबल करते हो तो आप ये सब कर सकते हो। और अगर आपने इसे इनेबल नहीं किया है तो आप मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है eligible to apply for monetization. अगर आपने इसे इनेबल कर लिया है तो आप मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपके चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर्स एंड 4000 आवर्स का वॉच टाइम कंप्लीट होना चाहिए। ठीक है, सो यहाँ से आप सेव कर सकते हो जो भी आपने setting में चेंजेस किए हैं। तीनों settings में आपने जो भी चेंजेस किए हैं यहाँ पर आप सेव पर क्लिक करके सेव कर सकते हैं। तो I hope कि आपको ये तीनों ऑप्शन यहाँ पर समझ में आ चुके होंगे। इसके बाद में हम जाते हैं अपलोड डिफॉल्ट्स में, यानी कि कोई भी वीडियो अगर आप अपलोड करते हो youtube पर तो जैसे ही वो अपलोड होता है, जैसे ही हम अपलोडिंग पर लगाते हैं तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर एक टाइटल अगर आप ऑलरेडी ऐड करते हो तो वो टाइटल वहाँ पर एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर मैं लिखता हूँ, तो ये टाइटल हर वीडियो में वहाँ पर शो होगा जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगा। डिस्क्रिप्शन ऑलरेडी यहाँ पर मैंने ऐड कर रखी है, यानी कि कोई भी वीडियो अपलोड, अपलोड करोगे तो उसमें ये टाइटल या डिस्क्रिप्शन ऑटोमेटिकली वहाँ पर ऐड हो जाएगी। उसके बाद में अगर आपको उसमें कुछ चेंजेस करना है तो आप इजीली कर सकते हो, तो हर वीडियो में अलग से ये ऐड ना करना पड़े, इसीलिए यहाँ पर मैंने ये डिस्क्रिप्शन ऐड कर रखी है। बाकी जो भी वीडियो में होगा वो इस लाइन के ऊपर यहाँ पर लिख देंगे जब हम वीडियो अपलोड करेंगे। ठीक है, विजिबिलिटीज़ यानी कि आपका वीडियो अगर आप अपलोड करते हो तो डायरेक्टली youtube पर ना जाए, उसके लिए आप मैं यहाँ पर मैं अनलिस्टेड पर कर देता हूँ, वरना पता चले कि हम वीडियो अपलोड कर रहे हैं, टाइटल लिख रहे हैं हम, थंबनेल हमने डाला ही नहीं और पता चली वो youtube पर अपलोड हो गया, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। पूरा वीडियो प्रॉपर वे में हम पूरी टाइटल डालेंगे, अच्छे डिस्क्रिप्शन डालेंगे, टेक्स्ट डालेंगे, थंबनेल अपलोड करेंगे, प्रॉपर उसे एक बार और देखेंगे कि हाँ भाई सब कुछ सही है ना वीडियो में, तब जाकर हम उसे यहाँ पर फिर पब्लिश पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर ऑलरेडी अनलिस्टेड है, यानी कोई भी वीडियो अगर अपलोड होगा तो ऑटोमेटिकली वो अनलिस्टेड में ही जाएगा। उसके बाद में टेक्स्ट है, देखो हर वीडियो अलग अलग टॉपिक्स पर होते हैं तो टेक्स्ट भी हर वीडियो में अलग से ही मैं ऐड करता हूँ, लेकिन डिस्क्रिप्शन सेम रहती है, बस ऊपर का कुछ अलग रहता है तो वो हम वेट कर देते हैं। टाइटल भी हर वीडियो का अलग रहता है तो टाइटल भी यहाँ पर मैंने ऐड नहीं कर रखा है। इसके बाद में हम आते हैं एडवांस settings पर। Allow automatic chapters when available and eligible, यानी कि youtube ऑटोमेटिक आपके वीडियो में चैप्टर ऐड कर देगा अगर youtube को लगेगा कि हाँ इसमें चैप्टर्स हैं और इस इस जगह पर हैं, तो आप चाहें तो ऐड अलो कर सकते हैं। वैसे तो मैं अगर होते हैं तो मैं खुद ही खुद ही ऐड कर देता हूँ वीडियोस में। इसमें हम चलते हैं licence, standard YouTube licence, creative common attribution. Example के लिए आपका किसी ने कंटेंट यूज़ कर लिया है और आप चाहते हो उसे स्ट्राइक देना, कॉपीराइट क्लेम देना या फिर उसे रिक्वेस्ट सेंड करना चाहते हो वीडियो को रिमूव करने के लिए, तो आप तभी कर सकते हो जब आपने यहाँ पर स्टैंडर्ड youtube लाइसेंस पर क्लिक कर रखा है। अगर आपने यहाँ पर क्रिएटिव कॉमन एट्रीब्यूशन सेलेक्ट कर रखा है तो आप कॉपीराइट क्लेम, कॉपीराइट स्ट्राइक कुछ भी नहीं दे सकते। अगर आपने क्रिएटिव कॉमन एट्रीब्यूशन पर क्लिक कर रखा है तो आपका वीडियो कोई भी कभी भी यूज़ कर सकता है, ठीक है। वैसे मैं तो अलाउ करता हूँ कि मेरा वीडियो यूज़ कर सकते हो, लेकिन फिर भी अगर कोई कुछ गलत पर्पज़ के लिए यूज़ करता है तो फिर स्ट्राइक पड़ेगी, बिल्कुल पड़ेगी। और हाँ, पूरे के पूरे वीडियो यूज़ मत करो यार। मैं देखता हूँ कि साला मेरे पूरे के पूरे वीडियो उठा लिए, मुझे प्रॉब्लम नहीं, लेकिन पूरी एडिटिंग जो मैंने वीडियो में की वो पूरी पूरी एडिटिंग एज it is चल रही है, उसी उनकी वॉइस उनकी चल रही है, कंटेंट भी पूरा मेरा। यार एडिटिंग तो खुद की करो, कुछ बातें ले लो, कुछ क्लिप्स आपको चाहिए वो ले लो, लेकिन पूरी पूरी उठा रहे हैं, थोड़ा समझो, खुद का भी कुछ लाओ ना यार, ठीक है। यहाँ पर आता है कैटेगरी का ऑप्शन, यानी कि हमारा जो चैनल है वो एजुकेशन कैटेगरी में आता है। आपका चैनल आपको पता होना चाहिए कि किस कैटेगरी में आता है। कैटेगरी की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये इतने ऑप्शन है, आप देख लो कि किस कैटेगरी में आपका चैनल आता है। फिल्म एंड एनिमेशन में आता है, म्यूजिक्स में आता है, sports, gaming, comedy, entertainment, news and politics, how to and style, science and technology, किस में आपका चैनल आता है। मेरा चैनल यहाँ पर एजुकेशन कैटेगरी में आता है, ठीक है। Video language Hindi, caption certificate यहाँ पर मैंने नोन कर रखा है। टाइटल्स एंड डिस्क्रिप्शन लैंग्वेज, यानी कि टाइटल और डिस्क्रिप्शन की लैंग्वेज आपकी क्या है, यहाँ पर मैंने कुछ भी सेलेक्ट नहीं कर रखी है, क्योंकि यार फिक्स ही नहीं है ना। कभी हिंदी के वर्ड भी यूज़ करता हूँ मैं, कभी इंग्लिश भी यूज़ करता हूँ ऑब्वियसली, तो यहाँ पर मैंने कुछ भी सेलेक्ट नहीं कर रखी है। लेकिन हाँ, वीडियो की जो लैंग्वेज है वो है मेरी हिंदी, ठीक है। कमेंट्स आपके सामने यहाँ पर चार ऑप्शन आते हैं, यानी कि जो कमेंट्स youtube को लगता है कि ये गलत हो सकती है उनको होल्ड करके रिव्यू में जा ऑटोमेटिक चली जाएगी, आप यहाँ पर सेलेक्ट करोगे तो। Hold all comments for review, यानी कि सारी कमेंट्स रिव्यू में चली जाएगी अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो। डिसेबल कमेंट्स, यानी आपके चैनल पर कोई कमेंट ही नहीं कर पाएगा अगर आप इस ऑप्शन पर सेलेक्ट करोगे तो। मत करना वैसे ये ये ऑप्शन वही लोग सेलेक्ट करते हैं जो वीडियो में कुछ ना कुछ गलत करते हैं या फिर कहीं ना कहीं उनको बहुत ज़्यादा हेट मिलती है, तभी ये ऑप्शन लोग सेलेक्ट करते हैं। हम ऐसा काम ही नहीं करते कि हमको हेट मिले, ठीक है। तो आप भी ऐसा काम मत करो प्लीज़, भविष्य में भी कभी मत करना कि आपको हेट मिले, लोग आपसे नफरत करें, लोगों को एक गलत मैसेज आए, ऐसा कभी काम मत करना। देखो या तो काम करो ही मत, लेकिन अगर कर रहे हो तो अच्छा काम करो, सही काम करो, ठीक है। तो अलो ऑल कमेंट्स मैंने यहाँ पर इसलिए कर रखा है क्योंकि कुछ कुछ अच्छी कमेंट्स, इंपॉर्टेंट कमेंट होती है, वो भी सारा youtube कभी कभी होल्ड पर रिव्यू में भेज देता है, तो वह वहाँ पर शो ही नहीं होती है, तो इसलिए यहाँ पर मैंने सारी कमेंट्स को अलो कर रखा है। Show how many viewers like this video, अगर आप यहाँ पर टिक हटा दोगे तो लोगों को दिखेगा ही नहीं कि आपके वीडियोस पर लाइक्स कितने हैं, भले कम हो ज़्यादा हो जितने भी हो, लेकिन दिखना चाहिए, टिक होना चाहिए। सो, ये यहाँ पर हो गया। इस, इसके बाद में यहाँ पर ऑप्शन आता है मोनेटाइजेशन का। ये ऑप्शन उन्हीं के चैनल्स पर आएगा जिनका मोनेटाइजेशन ऑन है। अगर आपका ऑन है तो आपको क्या करना है, सारे ऑप्शन पर क्लिक कर देना, यानी हर तरह के एड्स आपके चैनल पर दिखेंगे। स्टार्टिंग में भी स्टार्टिंग में भी आएंगे, एंड में भी आएंगे, स्किप स्किप वाले एड, नॉन स्किप वाले एड, हर टाइप के एड आपके चैनल पर आएंगे, जिससे आपका रेवेन्यू जो है वो बहुत ज़्यादा होगा। तो I hope कि आपको ये तीनों ऑप्शन भी समझ में आ चुके होंगे। एक और ऑप्शन यहाँ पर आता है परमिशन का। तो ये यहाँ पर लिखा है ओनर Deepak daiya, मैं इस चैनल का ओनर हूँ, सिर्फ मैं ही हूँ। कई बार क्या होता है कि एक चैनल के दो दो ओनर होते हैं, तो आपको ऐसा नहीं करना, आपको पर्सनल खुद का एक चैनल होना चाहिए।
फालतू की लफड़ाबाजी नहीं रखनी। यहाँ पर आप इनवाइट पे क्लिक करके शायद पता नहीं क्या होता है, मैंने करके नहीं देखा, ना ही मुझे करना है, ना ही मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप करो। तो इस setting में तो आपको बिल्कुल भी छेड़छाड़ नहीं करनी है। कम्युनिटी में हमारे सामने इतने सारे ऑप्शन खुलते हैं। सबसे पहले यहाँ पर ऑप्शन आता है मॉडरेटर्स का, पता नहीं ये क्या होता है, मुझे खुद नहीं पता, I am so sorry. इसके बाद में यहाँ पर आता है अप्रूव्ड यूजर्स, यानी कुछ यूजर्स को आप हमेशा हमेशा के लिए अप्रूव कर दो ताकि वो कुछ भी कमेंट करे तो आपके चैनल पर वो शो होगी। हिडन यूजर्स, यानी कि यहाँ से अगर आप किसी के चैनल की लिंक कॉपी पेस्ट करोगे तो वो पर्सन आपके चैनल पर शो नहीं होगा। अगर वो कमेंट करेगा, लाइव स्ट्रीम में कमेंट करेगा, कुछ भी करेगा, वो आपके चैनल पर शो नहीं होगा। कई बार हम कमेंट्स पढ़ते हैं, वहाँ पर कोई गलत कमेंट आती है तो वहाँ पर अगर हम डिलीट करने जाते हैं तो वहाँ पर ऑप्शन भी आता है एक बार कि हाइड this user, तो वहाँ से भी डायरेक्टली वो यहाँ पर आ जाएगा अगर हम उसे वहाँ से हाइड करते हैं तो। तो जो गाली गलौज करते हैं वो उनको हमेशा हमेशा के लिए हाइड यहाँ से आप कर सकते हैं। ब्लॉक्ड वर्ड, यानी कि कुछ ऐसे वर्ड्स जो कि आप ब्लॉक करना चाहते हैं, जो कि अगर कोई कमेंट में लिखता है, जैसे कि वैसे तो कोई गलत वर्ड मैं यूज़ नहीं करूंगा, लेकिन हाँ एग्जांपल के लिए ले रहे हैं हम। अगर आप चाहते हो कि पागल वर्ड आपके कमेंट सेक्शन से हमेशा हमेशा के लिए ब्लॉक हो जाए तो आप पागल लिखिए, पागल को, कोमा, और पागल वर्ड आपके चैनल से, आपके कमेंट सेक्शन से हमेशा हमेशा के लिए ब्लॉक हो जाएगा। कोई पागल अगर कमेंट में लिख दिया किसी ने गलती से, या फिर उसकी कमेंट पागल वर्ड आ रहा है तो उसकी कमेंट ब्लॉक हो जाएगी। ठीक है, तो आप जो चाहें वो वर्ड्स यहाँ से ब्लॉक कर सकते हैं। ब्लॉक लिंक्स, ब्लॉक लिंक्स अगर हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो अगर कोई आपके कमेंट सेक्शन में लिंक कॉपी पेस्ट करेगा, किसी वीडियो की लिंक देगा तो वहाँ से ब्लॉक हो जाएगी, वो वहाँ पर शो नहीं होगी। लेकिन मैंने यहाँ पर क्लिक टिक नहीं कर रहा क्योंकि क्योंकि कई बार कुछ लोग होते हैं जो कि कुछ वीडियोस दिखाना चाहते हैं, कई बार इंपॉर्टेंस भी होती है, तो मैंने टिक नहीं कर रखा। आप कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। डिफॉल्ट्स में अगर हम जाएंगे तो यहाँ पर फिर से वही कॉमेंट्स वाला ऑप्शन आ गया। इसके बाद में यहाँ पर एक ऑप्शन है message in in your live chat, यानी कि लाइव अगर हम आए हैं, वैसे तो यार बहुत दिन हो गए, आएंगे बहुत जल्दी आएंगे और हर हफ्ते आएंगे हो सकेगा तो। तो यहाँ पर अगर आप क्लिक करोगे तो इसका ये है कि लाइव स्ट्रीम में अगर कोई गलत वर्ड यूज़ कर रहा है तो ऑटोमेटिकली वो वहाँ पर शो नहीं होंगे, ऑटोमेटिकली रिव्यू में चले जाएंगे। ये हो गया। I hope कि आपको ये दो ऑप्शन भी समझ में आ चुके होंगे। इसके बाद में एग्रीमेंट्स पर अगर हम जाएंगे तो यहाँ पर ही दो ऑप्शन है, कोई आपको चेंजेस नहीं करने, फालतू के काम नहीं करने, वरना कुछ गलत वलत हो गया तो मुझे कोसोगे। एक और setting जो कि मैंने मिस कर दी, चैनल सेक्शन में आपको जाना है, एडवांस setting में आपको जाना है और उसके बाद में मैनेज youtube अकाउंट पर आपको क्लिक करना है। ये मैनेज youtube अकाउंट पर हमने क्लिक किया, कुछ इस तरह का इंटरफेस हमारे सामने खुलकर आ गया है। क्रिएट न्यू चैनल, यानी कि एक ही जीमेल आईडी से आप मल्टीपल चैनल क्रिएट कर सकते हो। कैसे कर सकते हो? अगर आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ से आपका चैनल क्रिएट हो जाएगा एक ही आईडी से, लेकिन ऐसी गलती बिल्कुल भी मत करना। अगर उस आईडी जीमेल आईडी में कुछ प्रॉब्लम हुई तो आपके दोनों चैनल गए, तो मत करना ऐसी गलती। अलग अलग जीमेल से अलग अलग ही चैनल्स बनाएं और जिस जीमेल से आपने जो youtube चैनल बनाया है उसको हमेशा प्राइवेट रखें, उसको किसी के बारे में ना बताएं, किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर उसे शो ना करें, उसे पर्सनली ही रहने दें। एक अलग से जीमेल बनाएं जिस पर लोग आपसे कॉन्टैक्ट कर सकें। इसके बाद में यहाँ पर ऑप्शन आता है व्यू एडवांस setting, इस पर हम जाएंगे। ये यूज़र आईडी है, ये चैनल आईडी है, कभी काम पड़ेगा तो आप यहाँ से कॉपी पेस्ट कर सकते हो। अगर आने वाले टाइम में youtube कोई फॉर्म वगैरह फिलअप कराता है, वहाँ पर अगर आप ये यूज़र आईडी चैनल आईडी मांगता है तो यहाँ से आप दे सकते हो। डिलीट चैनल, अगर आप चैनल डिलीट करना चाहते हो तो यहाँ से कर सकते हो, जरूरत ही क्या है। इसके बाद में आपको जाना है प्राइवेसी पर और प्लेलिस्ट एंड सब्सक्रिप्शन। यहाँ पर दो ऑप्शन होते हैं, keep my all saved playlist private, यानी कि आपने अपनी खुद की पर्सनल जो प्लेलिस्ट बना रखी है, आ, कुछ प्लेलिस्ट तो वीडियोस की होती है आपकी जो कि आप चैनल पर शो करना चाहते हो, लेकिन कुछ प्लेलिस्ट ऐसी होती है जो कि आप शो नहीं करना चाहते हो लोगों को, आपने खुद की बना रखी है। एग्जाम्पल के लिए वॉच लेटर की प्लेलिस्ट या फिर कुछ वीडियोस की पर्टिकुलर आप कुछ खुद को कुछ सीखना है तो उसकी प्लेलिस्ट आप लोगों को नहीं दिखाना चाहते हो पर्सनल, तो यहाँ से आप उसे प्राइवेट कर सकते हो, प्राइवेट है। सेकंड ऑप्शन यहाँ पर आता है keep all my subscription private, यानी कि क्या आप अपनी ऑडियंस को ये दिखाना चाहते हो कि आपने किन किन लोगों को सब्सक्राइब कर रखा है? <laughs> बिल्कुल नहीं दिखाना चाहते, आप भी मत दिखाइए, ठीक है। यहाँ पर इन दोनों पर प्राइवेट ही क्लिक कर रखिए। सो ये थी settings, प्राइवेसी पर ये दोनों थी। एडवांस में मैंने आपको बता दिया, तो कस्टमाइजेशन में मैंने आपको सारी settings बता दी, settings वाले ऑप्शन में मैंने आपको ये सारी बता दी, है ना, और एडवांस setting जाकर वहाँ पर मैंने बता दी। I hope कि आपको लगभग सारी settings क्लियर हो चुकी होगी कि किसका क्या यूज़ है और कौन setting सही है कौन सी गलत है, और आप अपने अकॉर्डिंग भी setting कर सकते हो जिसमें आप कंफर्टेबल हो। बाकी मैंने आपको बता दिया है। वीडियो काफ़ी लंबा हो गया, लेकिन I hope कि आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। अगर थोड़ा भी सीखने को मिला है तो एक लाइक तो बनता है यार, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके रख लो। आने वाले टाइम आपको काफ़ी अच्छे अच्छे वीडियोस मिलेंगे। I know I know कि मैं रेगुलर नहीं हूँ, लेकिन अब मैं ट्राई करूँगा थोड़ा और रेगुलर होने की, आपके लिए काफ़ी अच्छे अच्छे हेल्पफुल वीडियो बनाने की। सो, इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।